हेलो, स्वागत है दोस्तों आपका फिर से हमारे YouTube channel up to date government job पर। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, स्वास्थ्य विभाग में भर्ती निकाली गई है। एनएचएम यानी नेशनल हेल्थ मिशन की तरफ से भर्ती निकाली गई है। अंतिम तिथि की बात करें तो 17 फरवरी 2021 तक इसके ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरे जाएंगे। कोई फीस नहीं है यहाँ पर, सभी कैंडिडेट्स के लिए एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर बिल्कुल फ्री रखी गई है सभी के लिए। महिलाएं और पुरुष दोनों इसके लिए आवेदन फॉर्म भर सकते हैं और शुरुआती सैलरी आपको पच्चीस हज़ार रुपये महीने की दी जाएगी। सारी जानकारी पाने के लिए आप वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा सब कुछ आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दी जाएगी। तो आप वीडियो को अंत तक देखिएगा और इसके नोटिफिकेशन का डाउनलोडिंग में डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जहाँ से आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जैसे कोई नई गवर्नमेंट जॉब आएगी तुरंत आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे दी जाएगी। धन्यवाद। तो दोस्तों, जैसा कि आप नोटिफिकेशन में देख पा रहे हैं, एमपी सरकार की तरफ से यहाँ पर national health mission department of health and family welfare की तरफ से यहाँ पर भर्ती निकाली गई है। 3570 वैकेंसीज यहाँ पर निकाली गई है। नीचे की तरफ चलेंगे तो यहाँ पर आपको आयु सीमा के बारे में जानकारी दी हुई है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, 21 वर्ष से लेकर 40 वर्ष की आयु सीमा यहाँ पर रखी गई है और ओबीसी, एससी, एसटी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए और फिजिकल हैंडीकैप पर्सन के लिए यहाँ पर मैक्सिमम 45 वर्ष की आयु सीमा रखी गई है। सारी जानकारी पाने के लिए आप वीडियो को अंत तक देखिएगा, जिससे कि आपको वैकेंसी के बारे में पूरी जानकारी मिल सके और आप इसका फॉर्म भर सकें। और इस नोटिफिकेशन का डाउनलोडिंग में डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जहाँ से आप नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, sarkari result डॉट कॉम पर भी इस वैकेंसी के बारे में जानकारी दी हुई है, जो कि काफ़ी ट्रस्टेड वेबसाइट मानी जाती है। और इस वेबसाइट पर जैसी कोई नई गवर्नमेंट जॉब आएगी तुरंत आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे दी जाएगी। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, कोई फीस यहाँ पर नहीं रखी गई है सभी कैंडिडेट्स के लिए। तो इस वेबसाइट का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जहाँ से आप इस वेबसाइट पर जाके भी चेकआउट कर सकते हैं। ऑर्गेनाइजेशन नेम के बारे में बात कर लेते हैं तो नेशनल हेल्थ मिशन एमपी की तरफ से यहाँ पर भर्ती निकाली गई है। नेमो पोस्ट की बात कर लेते हैं तो कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की पोस्ट आपको दी जाएगी, जिसमें कि टोटल 3570 वैकेंसीज निकाली गई है। इम्पोर्टेंट डेट की बात कर लेते हैं तो स्टार्टिंग डेट यहाँ पर 2 फरवरी 2021 रखी गई है, यानी 2 फरवरी 2021 से इसके आवेदन फॉर्म जारी हो जाएंगे। और लास्ट डेट यहाँ पर 17 फरवरी 2021 रखी गई है, यानी 2 फरवरी 2021 से लेकर 17 फरवरी 2021 तक इसके ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरे जाएंगे। एज लिमिट यानी आयु सीमा की बात करें तो मिनिमम एज यहाँ पर 21 वर्ष रखी गई है। 21 वर्ष की उम्र से लेकर मैक्सिमम एज यहाँ पर जनरल कैंडिडेट्स के लिए 40 वर्ष रखी गई है। तो जनरल कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर 21 वर्ष से लेकर 40 वर्ष की आयु सीमा रखी गई है, यानी 21 वर्ष की उम्र से लेकर 40 वर्ष की उम्र तक आप इसमें आवेदन फॉर्म भर सकते हैं जनरल कैंडिडेट्स के लिए। और ओबीसी, एससी, एसटी और सभी फीमेल्स के लिए यहाँ पर मैक्सिमम एज 45 वर्ष रखी गई है, यानी 21 वर्ष से लेकर 45 वर्ष की यहाँ पर आयु सीमा रखी गई है ओबीसी, एससी, एसटी और सभी फीमेल्स के लिए।
एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं तो बीएससी नर्सिंग या फिर पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग या फिर जीएनएम या फिर बीएएमएस, इसमें से कोई सर्टिफिकेट आपका होना अनिवार्य है। या तो आपकी बीएससी नर्सिंग होनी चाहिए या फिर या आपकी पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग होनी चाहिए या फिर आपकी जीएनएम होनी चाहिए या फिर बीएएमएस होना चाहिए। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो general, OBC, SC, ST, PH candidates और सभी फीमेल्स के लिए यहाँ पर कोई फॉर्म फ़ीस नहीं है। जैसा कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया, फॉर्म फ़ीस बिल्कुल फ्री है सभी कैंडिडेट्स के लिए। अब सैलरी के बारे में बात कर लेते हैं तो पच्चीस हज़ार रुपये आपको मंथली सैलरी दी जाएगी। साथ ही साथ यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये आपको मंथली दिए जाएंगे आपकी परफॉर्मेंस के हिसाब से। सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात कर लेते हैं तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर ऑनलाइन रिटन टेस्ट के हिसाब से किया जाएगा। ऑनलाइन रिटन टेस्ट होगा और उसके हिसाब से आपका यहाँ पर सिलेक्शन किया जाएगा। तो दोस्तों ये रही बेसिक जानकारी। अब हम नोटिफिकेशन की तरफ चल के भी जानकारी ले लेते हैं, तो आप वीडियो को अंत तक देखिएगा और नोटिफिकेशन का डाउनलोडिंग मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जहाँ से आप नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। और हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। दो तारीख को जैसे ही इसके ऑफिशियल लिंक प्रोवाइड हो जाएंगे अप्लाई के, तो मैं आपको, आपको मेरी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको आ, आ, दो फरवरी को इसके अप्लाई लिंक का मैं डाल दूँगा, जहाँ से आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिएगा, जिससे कि हमको मोटिवेशन मिले और जैसे कोई नई गवर्नमेंट जॉब आएगी तुरंत आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे दी जाएगी। धन्यवाद। तो दोस्तों जैसा कि आप नोटिफिकेशन में देख पा रहे हैं, नेशनल हेल्थ मिशन की तरफ से यहाँ पर भर्ती निकाली गई है। Department of health and family welfare MP की तरफ से यहाँ पर भर्ती निकाली गई है। Opportunity for nursing and Ayurvedic professionals, और यहाँ पर टोटल तीन हज़ार पाँच सौ सत्तर वैकेंसीज निकाली गई है कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के लिए। और नीचे की तरफ चलेंगे तो यहाँ पर आपको एज लिमिट के बारे में जानकारी दी हुई है। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, इक्कीस वर्ष से लेकर चालीस वर्ष की यहाँ पर आयु सीमा रखी गई है। मैक्सिमम एज यहाँ पर पैंतालीस वर्ष रखी गई है O B C, S C, S T, E W S और फिजिकल हैंडीकैप पर्सन के लिए। और यहाँ पर आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया हुआ है, जो कि यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में जानकारी दी हुई है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं BSc nursing, post basic nursing या फिर जीएनएम या फिर बीएएमएस यहाँ पर सर्टिफिकेट मांगे गए हैं। या तो आपकी बीएससी नर्सिंग होनी चाहिए या फिर पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग होनी चाहिए या फिर जीएनएम होनी चाहिए या फिर बीएएमएस यहाँ पर सर्टिफिकेट मांगा गया है। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं टोटल यहाँ पर तीन हज़ार पाँच सौ सत्तर वैकेंसीज निकाली गई है। और नीचे की तरफ चलेंगे तो यहाँ पर आपको सैलरी के बारे में जानकारी दी हुई है, जो कि आपको पच्चीस हज़ार रुपये मंथली सैलरी दी जाएगी। साथ ही साथ प्लस आपको पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ आपको दिए जाएंगे आपकी परफॉर्मेंस के हिसाब से। और यहाँ पर आपको बता रखा है कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर ऑनलाइन मोड दिया गया है और एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर सभी कैंडिडेट्स के लिए बिल्कुल फ्री है। तो दोस्तों ये रही बेसिक जानकारी इस नोटिफिकेशन के थ्रू, और इस नोटिफिकेशन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जहाँ से आप नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और जैसे कोई नई गवर्नमेंट जॉब आएगी तुरंत आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे दी जाएगी। धन्यवाद।